हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम हमारा जो वेब सीरीज चल रहा है UPSC-2020 Prelims के जो फैक्ट हैं उसको हम कवर करेंगे। ये वीडियो मेरे द्वारा प्रेजेंट किया जा रहा है। मेरा नाम अंकित सिंह है। मैं Unacademy पर पिछले डेढ़ वर्षों से पढ़ा रहा हूँ। वहाँ पर वीडियो मेरे अवेलेबल है, मेरे कोर्सेज डिज़ाइन किए हुए हैं और इस WisdomHub Study चैनल पर मैं यहाँ पर UPSC-2020 के लिए वेब सीरीज चला रहा हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उसी कड़ी में यह आप लोगों के लिए एटीनथवा वीडियो है ये। तो देखिए इसमें हम क्या पढ़ेंगे, इसमें हम पढ़ेंगे एनसीआरबी की जो रिपोर्ट है उसको हम डिस्कस करेंगे, जो कि क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट के नाम से पब्लिश हुई है 2018 की, उसको हम डिस्कस करेंगे। फिर एनईएसटी, इसका पूरा नाम है new and emerging strategic technology, यह क्या है इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। और क्लाइमेट चेंज के के ऊपर साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्या प्रभाव होता है, किस प्रकार से इससे निजात पाया जा सकता है, ये भी हम समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम पहले क्या देखेंगे, तो इसमें हम देखेंगे पहले क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट 2018। तो देखिए ये Prelims के लिए क्या महत्वपूर्ण है, Prelims में इससे कुछ संबंधित डेटा पूछी जा सकती है, एनसीआरबी के बारे में पूछा जा सकता है। मेंस में इससे संबंधित जो महिलाओं के लिए ऊपर जो स्थिति है, सिचुएशन है, एससी एसटी महिलाएं हो गई या फिर यहाँ पर अन्य प्रकार की जो भी गतिविधियाँ होती हैं महिलाओं के अगेंस्ट में, ये सारी गतिविधियाँ आपसे डेटा के फॉर्म में पूछी जा सकती है और आप यदि आप लिखते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा इनके सारी डेटा को। तो इससे संबंधित जो चर्चा है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। तो देखिए चर्चा में क्यों रहा है ये पूरा रिपोर्ट, तो देखिए वार्षिक अपराधों के संदर्भ में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा क्राइम इन इंडिया रिपोर्ट 2018 को प्रकाशित किया गया है। वर्ष 2018 की रिपोर्ट का प्रका-, जो प्रकाशन है वो अस्थायी डेटा मतलब प्रोविजनल डेटा के साथ किया गया है, क्योंकि जो एनसीआरबी के बार-बार कहने के बावजूद भी पांच राज्यों ने जो डेटा है उससे संबंधित स्पष्टीकरण देने से मना कर दिया। वे पांच राज्य हैं पश्चिम बंगाल, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और सिक्किम। इसी के साथ जो 2017 का जो रिप-, 2017 का जो रिपोर्ट था वो 2019 में प्रकाशित किया गया था। तो 2019 में 21 अक्टूबर 2019 को ये प्रकाशित किया गया था, दो वर्षों के बाद। मतलब इसका तात्पर्य यह है कि 2018 और 17 में दोनों वर्षों में ये रिपोर्ट प्रकाशित नहीं की गई थी। 17 का जो रिपोर्ट था वो डायरेक्टली 2019 में प्रकाशित किया गया और 2018 का रिपोर्ट जो है वो 2000 जनवरी 2020 में प्रकाशित किया गया है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कि ये रिपोर्ट पिछले कुछ वर्षों से रुका हुआ था, नहीं आ पा रहा था, तो इसको बैक टू बैक अब देखेंगे आप तो 4 महीनों में 2017 और 18 का दोनों का रिपोर्ट पब्लिश किया जा चुका है। तो ये रिपोर्ट में क्या-क्या सामने आया है, तो देखिए इस रिपोर्ट में यह सामने आया है कि जो ये मैप देख रहे हैं आप, इस मैप के माध्यम से आपको समझ में आ, आना चाहिए और समझ आ जाएगा कि किस प्रकार से जो डेटा है वह किन-किन राज्यों में भयानक, अ, कह सकती है वो और एक चिंता का विषय बना देती हैं। जैसे कि आप देखेंगे कि जो क्राइम रेट है अगेंस्ट वुमेन, यह 2018 में जहां 1 लाख लोगों पर 58.8, अ, महिलाओं के ऊपर क्राइम हो रहा था, वो तो 2017 में 57.9 था। मतलब 2018 में महिलाओं के अगेंस्ट में होने वाले क्राइम का जो रेट है वो बढ़ गया।
फिर सुसाइड इन इंडिया अगर आप देखते हैं 2018 में तो तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस डेली वेजेस अर्नर जो हैं वो कमिटेड सुसाइड कर रहे थे, मतलब जो डेली वेजेस के ऊपर काम करते हैं वो लोगों ने सुसाइड किया यहाँ पर। फिर इसके बाद आप देखेंगे इसमें कि 2017 के कंपैरिजन में अगर 2018 में देखें हम तो यहाँ पर एग्रीकल्चर का मतलब जो करते हैं लोग उनके सुसाइड रेट में यहाँ पे बढ़ोतरी हो गई है। जो देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कि जो डेली वेजेस अर्नर हैं यहाँ पर इसमें तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस लोगों ने सुसाइड किया, जिसमें से टोटल परसेंटेज ऑफ सुसाइड का देखें तो आप 22.4% है। हाउस वाइफ की अगर हम बात करें तो हाउस वाइफ में बाईस हज़ार नौ सौ सैंतीस लगभग टोटल सुसाइड ऑफ परसेंटेज का 17.1% लोगों ने सुसाइड सुसाइड किया, इसमें महिलाएं हैं। फिर स्टूडेंट की अगर हम बात करें तो दस हज़ार एक सौ उनसाठ मतलब पूरे सुसाइड रेट का 7.6% यहाँ पर स्टूडेंट सुसाइड कर रहे हैं। फिर फार्मर या फिर कल्टीवेटर की अगर हम बात करें तो पाँच हज़ार सात सौ तिरसठ लगभग पूरे सुसाइड रेट का 4.3% यहाँ पर फार्मर्स ने सुसाइड किया है। और एग्रीकल्चरल और लेबरर मतलब जिनके पास खेती तो नहीं है लेकिन वह खेती करते हैं किसी ना किसी प्रकार से, लैंड को कह सकते हैं यहाँ पर लीज पे लेकर के या फिर उधार लेकर के, तो इन लोगों ने जो सुसाइड किया है चार हज़ार पाँच सौ छियासी लगभग टोटल सुसाइड रेट का 3.4% है। तो यह देख सकते हैं किस प्रकार से चिंतित करने वाला है। वहीं यदि आप महिलाओं के ऊपर सुसाइड मतलब महिलाओं के ऊपर जो प्रताड़ना होता है, क्राइम होते हैं, उसको देखें तो असम यहाँ पर सबसे ऊपर रहा है। यहाँ पर एक लाख महिलाओं पर एक सौ छियासठ महिलाओं के ऊपर क्राइम रेट क्राइम रेट जो क्राइम रेट है वो है यहाँ पर, और दिल्ली उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है। फिर यदि आप देखें कि नागालैंड में, तो नागालैंड यहाँ पर ठीक ठाक सिचुएशन में है, यहाँ पर मात्र 7.3 महिलाओं के ऊपर क्राइम किया हो पाता है और एक लाख पर, तो ये बहुत ही नंबर कह सकते हैं कि एक पॉजिटिव दिखाता है नागालैंड वाला एरिया। बाकी असम और दिल्ली, हरियाणा, इसके बाद ये वाले राज्य देखते हैं तो यहाँ पे सिचुएशन बहुत ही भयावह है। फिर ये जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट के अनुसार यदि हम बात करें 2018 के, तो महिलाओं के खिलाफ देश भर में अपराध के कुल तीन लाख अठहत्तर हज़ार दो सौ सतहत्तर मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि वर्ष 2017 में यह आंकड़ा पाँच लाख तीन लाख उनसाठ हज़ार आठ सौ उनपचास था। तो देखेंगे आप तो यहाँ पर 2017 के कंपैरिजन में 2018 में यह डाटा फिर से बढ़ गया है। फिर महिला अपराध में शीर्ष तीन राज्य हैं, जिसमें से उत्तर प्रदेश है, महाराष्ट्र है और पश्चिम बंगाल है। उत्तर प्रदेश में क्रमशः देखेंगे आप तो लगभग उनसाठ हज़ार के आसपास है, उनसाठ हज़ार से ऊपर है, पैंतीस हज़ार से ऊपर यहाँ पर महाराष्ट्र में, और पश्चिम बंगाल में तीस हज़ार चार तीन सौ चौरानवे है। वहीं बलात्कार के संबंधित मामलों की अगर हम बात करें कि सज़ा कितने लोगों को हो पाती है, तो सज़ा के बारे में देखें तो हम यहाँ पर सज़ा बहुत ही कम लोगों को हो पाती है, जिसमें से अगर 100% की बात करें तो 100% में से 27.2% लोगों को ही यहाँ पर सज़ा हो पाता है।
जबकि बलात्कार के मामले में चार्जशीट दाखिल करने का रेट देखें हम तो 85.3% हो पाता है। तो जहाँ यह भी सौ फीसद नहीं हो पाता, यदि हम चार्जशीट दाखिल करने के कई परसेंटेज के हिसाब से भी देखें तो यहाँ पर जो 27% है ये भी बहुत ही कम दर्ज हो पा रहा है यहाँ पर सज़ा के मामले। फिर पति या उनके रिश्तेदारों द्वारा महिलाओं के खिलाफ जो क्रूरता की जाती है, महिलाओं के खिलाफ जो क्रूरता की जाती है पति और रिश्तेदारों के द्वारा, उनके दर में भी देखें यहाँ पर तो 31.9% हो रही है। हमले या क्रूरता के प्रति महिलाओं द्वारा अपना बचाव करने के प्रति खिलाफ विरोध की दर्ज जो है वो मात्र 27.6% है। मतलब जो महिलाओं के ऊपर पारिवारिक जो प्रताड़ना किया जाता है उसके खिलाफ भी यहाँ पर जो प्रक्रिया है, कानूनी प्रक्रिया है, उसके साथ जाने की अभी हिम्मत बहुत कम महिलाएँ दिखा पाती हैं। 2018 में पचास लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ चौंतीस संज्ञेय अपराधों में से इकतीस लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ चौवन को भारतीय दंड संहिता में और उन्नीस लाख इकतालीस हज़ार छः सौ अस्सी अपराधों को विशेष और स्थानीय कानून में दर्ज किया गया, जो कि वर्ष 2017 की तुलना में मात्र एक दशमलव तीन फीसद है। कह सकते हैं कि एक दशमलव तीन फीसद अधिक है। तो ये ज़्यादा कोई कह सकते हैं कि जो नंबर है ज़्यादा इतना नहीं है कि हम एक बहुत ही कहते हैं कि बहुत ज़्यादा परिवर्तन आ गया है। फिर प्रति लाख जनसंख्या पर अपराध दर 2017 में जो था उससे 2018 में कम हो गया है। तो जो 2017 में यहाँ पर देखेंगे आप कि प्रति लाख पर तीन सौ अड़तीस दशमलव छः था, वहाँ 2018 में तीन सौ तिरासी दशमलव पाँच हो गया है। तो यह डेटा जो है थोड़ा सा चार फोर दशमलव समथिंग कुछ यहाँ पर कम हुआ है ये। फिर ये बात करते हैं हम आत्महत्या के रिपोर्ट के बारे में। तो देखिए आत्महत्या के संदर्भ में अगर हम बात करें तो एनसीआरबी का जो डाटा है, ये डाटा आत्महत्या के जो आंकड़े हैं उस पर एक्सीडेंटल डेथ एवं सुसाइड इन इंडिया रिपोर्ट 2018 में प्रकाशित की गई है। तो देखिए इस रिपोर्ट का नाम याद रखिए फिर से, accidental death and suicide in India 2018 report. इसके अनुसार क्या हुआ कि जो कृषि क्षेत्र है उससे जुड़े हुए दस हज़ार तीन सौ उनपचास लोगों ने यहाँ पर अपनी आत्महत्या कर ली है, मतलब अपने आप को ख़त्म कर दिया है। तो ये जो रिपोर्ट है किसानों की आत्महत्या का जो एनसीआरबी रिपोर्ट है, जो देश में आत्महत्याओं की कुल जनसंख्या का मतलब कुल जो डेथ परसेंटेज है उसका 7.7% है। फिर आत्महत्या करने वालों में पाँच हज़ार सात सौ छत्तीस नहीं पाँच हज़ार सात सौ तिरसठ किसान हैं और चार हज़ार पाँच सौ छियासी खेतीहर मजदूर हैं। वर्ष 2018 में आत्महत्या करने वाले लोगों की कुल संख्या एक लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ सोलह थी, जो 2017 में एक लाख उनतीस हज़ार आठ सौ सत्तासी मामले सामने आए थे। तो यहाँ पर भी देखेंगे आप तो इसमें बढ़ी हुई परसेंटेज दिखा रहा है। यहाँ पर ये बढ़ा हुआ परसेंटेज कितना है, तीन दशमलव छः फीसद यहाँ पर बढ़ा हुआ है। आत्महत्या के मामले में महाराष्ट्र सबसे ऊपर रहा है, जिसमें सत्रह हज़ार नौ सौ बहत्तर किसान रहे हैं। तमिलनाडु में तेरह हज़ार आठ सौ छियानवे और पश्चिम बंगाल में तेरह हज़ार दो सौ पचपन है। तो ये शीर्ष तीन राज्य हैं जहाँ पर किसानों ने आत्महत्या सबसे ज़्यादा किया है।
फिर हत्या के मामले में अगर हम बात करें तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से संबंधित अधिनियमों के तहत दर्ज की गई हत्या की घटनाओं में वर्ष 2018 की रिपोर्ट में गिरावट आई है। तो ये थोड़ा सा जो डेटा है थोड़ा संतुष्ट करता है कि एक तरफ तो थोड़ा सा डेटा में कमी आई है। तो वर्ष 2017 में जहां हत्या से संबंधित 6,729 मामले प्रकाशित हुए थे, वहीं वर्ष 2018 में 4,816 मामले सामने आए हैं। वर्ष 2018 में हत्या के कुल 29,017 मामले दर्ज किए गए थे, तो वहीं 2018 में 28,653 मामले सामने आए हैं। तो इसमें वृद्धि हुई है, 1.8% की वृद्धि हुई है यहाँ पर हत्या के मामले में। वर्ष 2018 में साइबर अप, साइबर अपराध जो होता है इंटरनेट के माध्यम से 27,248 मामले सामने आए थे, तो 2017 में आप देखेंगे तो 21,796 मामले सामने आए थे। तो मतलब यहाँ पर भी जो डेटा है साइबर क्राइम वाले उनकी संख्या में बढ़ोतरी हुई है। फिर आप देखेंगे यहाँ पर कि जो वर्ष 2018 में सार्वजनिक शांति के खिलाफ अपराधों में कुल 76,851 मामले दर्ज किए गए थे, जिसमें से 57,828 मामले दंगों से संबंधित थे, जो कि कुल मामलों के 75.2% रहे थे। मतलब दंगों के से होने वाले जो अपराध है उसकी संख्या यहाँ पर ज़्यादा रही थी। अब हम बात करते हैं एनसीआरबी की। तो देखिए एनसीआरबी क्या है और किस प्रकार से कार्य करता है। तो देखिए एनसीआरबी की जो स्थापना है वो 1986 में अपराध और अपराधियों की सूचियों के भंडारण के लिए किया गया था। इसकी जो गठन है 1986 में किया गया था। टंडन समिति की सिफारिश के बाद इसकी जो घट कह सकते हैं कि स्थापना है वो किया गया था। इसका उद्देश्य ये था कि जो राष्ट्रीय पुलिस आयोग है, जिसमें से 1977 से 1981 में जोड़ने के जो प्रक्रिया है उसमें मदद मिल सके। तो टंडन समिति की सिफारिश के बाद 1986 में एनसीआरबी की स्थापना की गई थी। ये आपको विशेष रूप से याद रखना है। इसका उद्देश्य ये होता है कि जो क्राइम होते हैं उसकी डेटा को कलेक्ट करना है और आगे जो पॉलिसीज़ है किस प्रकार से उसको नियंत्रित किया जा सके, ये नियंत्रित करने का प्रक्रिया को आगे बढ़ाना इसका उद्देश्य होता है। फिर वर्ष 2009 में एनसीआरबी को अपराध और आपराधिक ट्रैकिंग नेटवर्क एवं सिस्टम मतलब सीसीटीएनएस की निगरानी, समन्वय और कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदारी सौंपी गई। 21 अगस्त 2017 को एनसीआरबी ने डिजिटल राष्ट्रीय डिजिटल पुलिस पोर्टल लॉन्च किया, जो कि नागरिकों को विभिन्न सेवाएं प्रदान करने के लिए किया गया था। इसके अलावा सीसीटीएनएस डेटाबेस और अपराधी संदिग्ध की खोज करने में मदद करता है और साथ ही ऑनलाइन शिकायत दर्ज करने, किराएदारों, घरेलू मददगारों, ड्राइवरों आदि का सत्यापन करने में सहायता करता है ये। इसके साथ साथ एनसीआरबी भारत में नेशनल क्राइम स्टैटिस्टिक्स यानी क्राइम, एक्सीडेंटल डेथ्स एवं सुसाइड्स और प्रिजन स्टैटिस्टिक्स का संकलन एवं प्रकाशन भी करता है। इन प्रकाशन भारत इसका प्रकाशन जो है भारत और विदेश दोनों में जो नीतियाँ होती हैं, निर्माता होते हैं, नीति निर्माता, पुलिस अपराधियों, जो शोधकर्ता होते हैं और मीडिया द्वारा प्रमुख संदर्भ बिंदुओं के रूप में जो कार्य करते हैं, ये सभी इसमें लाया जाता है।
एनसीआरबी के तहत सेंट्रल फिंगर प्रिंट ब्यूरो देश के सभी लोगों की उंगलियों के निशान का एक राष्ट्रीय भंडारण है, जो कि फिंगरप्रिंट विश्लेषण और आपराधिक निगरानी प्रणाली फैक्ट पर खोज सुविधा प्रदान करता है। एनसीआरबी का मुख्यालय नई दिल्ली में है तथा यह भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंतर्गत ही आता है। तो आपको याद रखना है कि गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है ये पूरा का पूरा संस्था। फिर इसके जो वर्तमान में निदेशक हैं, मतलब डायरेक्टर हैं, वो है रामफल पवार, जो कि एक आईपीएस अधिकारी है। तो ये जो पूरी इन्फॉर्मेशन थी ये आप लोगों के लिए एनसीआरबी के लिए थी। तो एनसीआरबी की क्या-क्या प्रक्रिया है वो मैंने आप लोगों को समझाने की कोशिश करी है, जो कि इसके डेटा मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत ही अच्छे से फ़ायदेमंद साबित होगी। अब हम दूसरे टॉपिक के ऊपर बात करते हैं जो कि है यहाँ पर नेस्ट। तो नेस्ट क्या है? तो देखिए, नई एवं उभरती सामरिक प्रौद्योगिकी, इसे प्रौद्योगिकियाँ, इसे यहाँ पर नेस्ट कहा गया है। तो क्या होगा ये ये विदेशी नीतियाँ जो होती है उसमें नई प्रौद्योगिकी की क्या भूमिका है, क्या महत्व है, इसको यहाँ पर समझाया जाएगा गया है। तो देखिए चर्चा में क्यों है ये, पहली बात तो ये हमें समझ में आना चाहिए। तो हाल ही में भारतीय विदेश मंत्रालय ने फाइव जी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी जैसी नई तकनीकों के कारण उत्पन्न चुनौतियाँ सुरक्षा से निपटने हेतु एक नया प्रभाग विकसित किया है। नई एवं उभरती सामरिक प्रौद्योगिकियों की स्थापना की घोषणा की है, जिसका नाम यहाँ पर new and emerging strategic technologies नाम दिया गया है, जिसे नेस्ट शॉर्टकट में कहा जाएगा। तो इसके प्रमुख बिंदु क्या-क्या हैं? तो देखिए, विदेश मंत्रालय के अनुसार इस नए प्रभाग का उद्देश्य विभिन्न भारतीय राज्यों में विदेशी निवेशकों को बढ़ावा देना तथा उनके बीच समन्वय स्थापित करना इसका उद्देश्य है। फिर एक न, यह एक नया प्रभाग है जो कि नई और उभरती प्रौद्योगिकी से संबंधित मामलों में केंद्रीय विदेश मंत्रालयों के नोडल कार्यालय की तरह कार्य करेगा। ये इसका उद्देश्य अन्य देशों की सरकारों और भारतीय मंत्रालयों एवं विभागों के मध्य विचारों का आदान प्रदान एवं समन्वय को बढ़ावा देना है। यह प्रभाग नई प्रौद्योगिकियों पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय कानूनों एवं इनके प्रभाव को देखते हुए विदेश नीति के आकलन में सहायता प्रदान करेगा। यह नया प्रभाग जो प्रभाग है बहुपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय मंचों जैसे कि संयुक्त राष्ट्र संघ, जी ट्वेंटी आदि में भारत के हितों की रक्षा हेतु वार्ताओं और समझौतों में भी जो विदेशी मंत्रालय को सलाहकारी निकाय के रूप में सहायता और सहयोग प्रदान करेगा। मंत्रालय ने जो कहा है, विदेश मंत्रालय के अनुसार क्या कहा गया है कि जल्दी ही इस प्रभाग के लिए अधिकारियों एवं सदस्यों की नियुक्ति का कार्य संपन्न कर लिया जाएगा। तो ये इसके प्रमुख बिंदु हैं जो कि इस फैक्ट में रखे गए हैं। फिर अब देखिए, समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि उभरती हुई जो प्रौद्योगिकियाँ हैं का जो देश की जो नीतियाँ हैं उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए, कई विशेषज्ञों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी और फाइव जी जैसी तकनीकों की को जो पांचवी औद्योगिकी क्रांति का महत्वपूर्ण घटक बताया है। भविष्य में ये देश वे देश ही आगे हो पाएंगे जो कि इसका निर्धारण सही तरीके से करने के लिए निर्भर होंगे।
जिन देशों में ये प्रौद्योगिकियाँ उपलब्ध होंगी वे सेवा प्रदाताओं के रूप में अच्छे से काम कर सकेंगे और उपभोक्ताओं को अच्छी सुविधा उपलब्ध करा पाएंगे। इसके साथ साथ पहली स्थिति में देश मजबूत एवं दूसरी स्थिति में जो देश कमज़ोर हैं उनको यहाँ पर कह सकते हैं कि समझने को मौका मिलेगा। फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी और फाइव जी जैसी जो तकनीक प्रणालियाँ हैं पूर्ण रूप से डेटा पर आधारित होगी। ये अन्य देशों के नागरिकों को की जो व्यक्तिगत जानकारी है उसे उपलब्ध कराकर सामरिक बढ़त को भी प्रदान करती है ये। फिर देखेंगे वर्तमान में आप तो वर्तमान में इंटरनेट उपभोक्ताओं की जो संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है और भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा इंटरनेट उपभोक्ता देश है। इसके साथ साथ देश में इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या अगर हम बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर छः सौ पैंसठ दशमलव तीन एक मिलियन उपभोक्ता है, मतलब पैंसठ करोड़ यहाँ पर भारत देश में इंटरनेट के उपभोक्ता हैं। फिर देश में इन क्षेत्र में अप्रैल 2020 से लेकर के दो जून 2019 तक, सॉरी यहाँ पर डेटा यहाँ पर ये है कि अप्रैल 2000 से लेकर के जून 2019 तक विदेशी निवेश लगभग 37.05 बिलियन अमेरिकन डॉलर तक पहुँच गया था। इन आंकड़ों में से इन क्षेत्र में जो भारतीय बाजार है और क्षमता है और भविष्य में उत्पन्न होने वाले अवसरों का अंदाज़ा लगाया जा सकता है किस प्रकार से ये क्षेत्र बढ़ेगा। फिर दिन प्रतिदिन तकनीकी विकास के साथ साथ इंटरनेट मात्र एक संचार माध्यम नहीं रहा है, बल्कि आज एक कह सकते हैं कि बेसिक नीड हो चुका है। यातायात से लेकर के सुरक्षा, तकनीक, न्याय, इन सभी चीज़ों में इसका एक महत्वपूर्ण सक्रिय भूमिका हो गया है इंटरनेट का। अतः ये कहा जा सकता है कि जो हमारी नीति निदेशक चीज़ें हैं उन सब नीतियों के निर्माण में, तकनीक की भूमिका में इस इंटरनेट का एक बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता हो चुका है। ये ऐसी समीक्षा की जा सकती है। तो अब समझने वाली बात यह है कि आगे के क्या-क्या राह हैं इस चीज़ को लेकर के। तो देखिए यहाँ पर वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अनुसार एक जो डेटा प्रकाशित की गई है उसके अनुसार दूरसंचार के क्षेत्र में वर्ष 2022 तक भारत में 100 बिलियन अमेरिकन डॉलर के निवेश का अनुमान है इंटरनेट तकनीक के माध्यम में। अतः इस क्षेत्र में भारतीय विदेश नीति जो विदेश नीति है देश के लिए आर्थिक एवं सामरिक रूप से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकती है इस पूरे परिदृश्य में। तो ये जो टॉपिक था नेक्स्ट के माध्यम से मैंने आपको तकनीक में निवेश और किस तरीके से ये हमारी लाइफ स्टाइल को बदल रही है मैंने आपको समझाने की कोशिश किया है। अब हम बात करते हैं तीसरे टॉपिक के ऊपर। तो तीसरा जो विषय है हमारा ये है जलवायु परिवर्तन समस्या और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। तो इसका क्या सेंस है, क्या मतलब है और किस तरीके से ये हमें प्रभावित करेगा, ये हम समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए Prelims में क्या-क्या सवाल बन सकते हैं और किस-किस तरीके से इसको हमें समझना होगा। तो देखिए सतत विकास लक्ष्य है जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है। फिर इसके बाद यहाँ पर वैश्विक नवाचार और तकनीकी गठबंधन है। फिर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है। United Nation climate action summit जो हुआ था उसके बारे में संबंधित प्रश्न बन सकते हैं। आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना के लिए जो गठबंधन है, ये सारी चीज़ें आ सकती हैं। फिर मेंस के लिए तो जलवायु परिवर्तन संबंधित मुद्दे हैं, जलवायु परिवर्तन से निपटने में विज्ञान और प्रौद्योगिकी का योगदान हो सकता है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी तथा आधुनिक विश्व में किस प्रकार से इसकी भागीदारी हो सकती है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आने की संभावना बन जाती है। तो चर्चा में क्यों है, यह पहले सबसे पहले आना चाहिए समझ में। तो देखिए क्या हुआ कि वर्तमान में जलवायु परिवर्तन मतलब क्लाइमेट चेंज विश्व के समक्ष एक जटिल चुनौती है। विभिन्न देशों द्वारा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सहयोग जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को सीमित करने के लिए दिशा में एक अहम भूमिका निभा सकता है, ऐसा हम अनुमान करते हैं। तो महत्वपूर्ण बिंदु क्या-क्या हो सकते हैं, तो देखिए यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि वर्तमान समय में प्रमुख मुद्दे और विकासात्मक जो चुनौतियाँ हैं, चुनौतियों का सामना करने वाले जो राष्ट्र के समक्ष महत्वपूर्ण वैज्ञानिक और तकनीकी आयाम सृजित हुए हैं, जैसे कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से जो इनोवेशन कर सकते हैं, इसके माध्यम से बहुमुखी चुनौतियों का सामना करने का अवसर प्रदान करता है। जिससे कि आप समझ सकते हैं कि जो चुनौतियाँ आती हैं उस चुनौतियों को इनोवेशन के माध्यम से, तकनीक के माध्यम से कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। जिस वर्ष 2030 तक जो यूनाइटेड नेशन का जो कह सकते हैं गोल है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, उसे प्राप्त करना है। तो प्राप्त करने के लिए विज्ञान और तकनीक का नवाचारों के माध्यम से कैसे अत्यधिक महत्व में लाया जा सकता है, इन लक्ष्यों को किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है, ये सारा चीज़ों को देखना है। भारत जैसे सहित अन्य जो विश्व के कह सकते हैं कि विकसित देश या जो विकासशील देश है, वह इस वैज्ञानिक अनुसंधान के माध्यम से विकास में जो सीमा है उन सीमा को किस प्रकार से पकड़ सके और जो टारगेट है उस टारगेट को किस प्रकार से पकड़ सके, जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जो सत्रह गोल डिसाइड किए गए हैं 2030 तक प्राप्त करना है, उन सारी चीज़ों को प्राप्त करने के अवसर प्रदान करना, ये इसका उद्देश्य है। और इसके साथ साथ जो भारत है, भारत जैसे देश में एक बहुत ही बड़ी विविधता पाई जाती है। विविधता वाले देश से यह अपेक्षा की जा सकती है कि विज्ञान और तकनीक से वहाँ के लोगों को सशक्त करना और सशक्त करने के साथ साथ उनकी जीवन शैली को आसान बनाना, इसी के साथ जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो अंतर्राष्ट्रीय दायित्व हैं उनको पूरा करना, भारत जैसे एक डाइवर्स कंट्री के साथ ऐसी अपेक्षा की जा सकती है कि वह इन सारे चीज़ों को फॉलो करेगा और अपने लोगों को अच्छी सुविधा प्रोवाइड कराएगा। इसमें भारत जैसे देश हैं जो इतने बड़े कह सकते हैं यहाँ पर कि डाइवर्सिटी को लेके चलता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, ऐसी सभी देशों के द्वारा अपेक्षा की जाती है। इसी के साथ साथ इस प्रकार की जो वे जो वैश्विक राजनीति है, वैश्विक राजनीति में जो वैज्ञानिक कूटनीति का एक बहुत ही महत्वपूर्ण नीतिगत आयाम साबित हो सकता है। इसी का परिणाम हम कई बार देखते भी हैं, जैसे कि जो भारत का जो इसरो है वह कई देशों के जो सैटेलाइट है उसे लॉन्च करता है, उससे भारत को जो कह सकते हैं यहाँ पर कि फाइनेंशियल मदद तो मिलता ही है, मतलब फाइनेंशियल इकोनॉमिकल बूस्टअप तो मिलता ही है, साथ साथ जिस देश का ये सैटेलाइट लॉन्च करता है उस देश के साथ हमारे रिश्ते भी अच्छे होते हैं। तो यह एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करता है, कर सकता है, हो रहा है हमारे देश के द्वारा। फिर यदि हम बात करें यहाँ पर कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी तथा जलवायु परिवर्तन का किस प्रकार से सामंजस्य हो सकता है, तो देखिए यहाँ पर विज्ञान और प्रौद्योगिकी के माध्यम से मानव जीवन से संबंधित बहुत से नवाचार हुए हैं जो मानव जीवन को सरल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन्हीं नवाचारों के साथ से प्राप्त वस्तुएं मानव जीवन को आसान बनाने के साथ साथ पर्यावरण को हानि भी पहुंचाती है। उदाहरण के लिए हम समझ सकते हैं कि जो फ्रिज है, एसी है, इन उपकरणों का प्रयोग करके मनुष्य ने अपनी जीवन लाइफ को बेहतर तो बनाया है, लेकिन दूसरी ओर देखेंगे आप तो इसने वातावरण के तापमान में वृद्धि के कारण भी ये बहुत बन चुका है। क्योंकि जब आप फ्रिज, एसी इन सब का उपयोग करते हैं तो उसमें जो सीएफसी गैसेस निकलती हैं वह हमारे वायुमंडल का जो टेम्परेचर है उसको इंक्रीज़ कर देती है, तो कहीं ना कहीं इसने नुकसान भी पहुंचाया है। साथ ही विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में नवाचार के माध्यम से ही पर्यावरण को क्षति पहुंचाने वाले वस्तुओं, तत्वों के विकल्पों की तलाश करना संभव है। क्योंकि जो भी अगर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जन्य अगर कोई आपदा है तो उसको साइंस एंड टेक्नोलॉजी के माध्यम से ही उसका निजात पाया जा सकता है। अतः यह कहा जा सकता है कि विज्ञान के उन्नयन से उत्पन्न जो जलवायु परिवर्तन के कारक हैं, जो पर्यावरण प्रदूषित जैसी समस्याओं का निवारण विज्ञान के माध्यम से ही संभव है, ये पूर्णतः सत्य है। फिर वैज्ञानिक कूटनीति को बढ़ावा देने के लिए वैश्विक स्तर पर उठाए गए कदम किस प्रकार के हैं भारत के द्वारा, तो देखिए यहाँ पर आपको समझना होगा, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बिंदु हो, बिंदुएं हो सकती हैं जो कि हमें बहुत ही अच्छे से समझना होगा। कुछ वर्ष पहले ही भारत ने वैश्विक नवाचार और तकनीकी गठबंधन, जिसे यहाँ पर global innovation technology alliance जीटा कहा गया था, लॉन्च किया था, जो फ्रंटलाइन तकनीकी आर्थिक गठजोड़ के लिए एक सक्षम मंच प्रदान करता है। इसके माध्यम से भारत ने उद्यम Canada, Finland, Italy, Sweden, Spain और यूके सहित अन्य देशों के अपने समकक्षों के साथ गठजोड़ करके एक विश्व स्तर पर मौजूदा चुनौतियों से निपटने की दिशा में प्रयासरत किया था। तो यह एक अच्छा भारत के द्वारा प्रयास था और चल रहा है अभी। दूसरी अगर हम बात करें यहाँ पर प्रयासों में, तो भारत के ही नेतृत्व में सौर ऊर्जा संपन्न 79 हस्ताक्षरकर्ता मतलब हस्ताक्षरकर्ता देशों के साथ लगभग 121 सहभागी देशों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन मतलब इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसे हम आईएसए कहते हैं, आधुनिक समय में वैज्ञानिक कूटनीति का एक महत्वपूर्ण उदाहरण प्रस्तुत करता है। आईएसए का जो उद्देश्य है, सौर संसाधन संपन्न देशों के बीच सहयोग के लिए एक समर्पित मंच प्रदान करता है। इस तरह का मंच सदस्य देशों को ऊर्जा जरूरतों को सुरक्षित, सस्ती और न्यायसंगत और टिकाऊ तरीके से पूरा कर सौर ऊर्जा के उपयोग के साथ जो सामान्य लक्ष्य है उसको प्राप्त करने की दिशा में सकारात्मक योगदान दे सकता है। ये जो दूसरा है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो जो दूसरा जो आईएसए की बात कर रहे हैं, इसका जो हेड क्वार्टर है वो भारत में है, गुरुग्राम में है। और इसमें जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में जो 121 नेशंस है वो इसके अंतर्गत आते हैं। और इसमें जो 79 कंट्रीज़ है इसमें सिग्नेटरी हो चुके हैं, मतलब इन्होंने इसके जो कह सकते हैं कि चार्टर है उसको यहाँ पर रेटिफाई कर दिया है। तो बचे हुए देशों से हम उम्मीद करेंगे कि वो भी इस चार्टर के अंतर्गत आए और जो आईएसए है उसको बनाने में सहयोग प्राप्त करे। और भारत इसमें अग्रणी देश है, भारत और इसके बाद फ्रांस, इन दोनों देशों ने मिलकर के इसका गठन किया है। फिर यदि हम तीसरे बिंदुओं की बात करें तो हाल ही में न्यूयॉर्क में आप देखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र जलवायु कार्यवाही शिखर सम्मेलन United Nation Climate Action Summit हुआ था। उसमें भारत के प्रधानमंत्री ने आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना के लिए जो गठबंधन हुआ था उसमें coalition for the disaster resilient infrastructure जिसे सीडीआरआई की घोषणा करी थी। तो ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। इसके साथ साथ यदि आप देखेंगे कि सीडीआरआई में 35 देशों के परामर्श से भारत द्वारा संचालित जो अंतर्राष्ट्रीय साझेदारी का एक उदाहरण है प्रस्तुत किया, जिसके माध्यम से जलवायु परिवर्तन के खतरों का सामना करने के लिए आवश्यक जलवायु और आपदा प्रतिरोधी प्रतिरोधी बुनियादी ढांचे के निर्माण हेतु विकसित और विकासशील देशों के सहयोग प्रदान करेगा। सीडीआरआई सदस्य देशों को तकनीकी सहायता प्रदान करेगा और क्षमता विकास विकसित करेगा, अनुसंधान एवं ज्ञान प्रबंधन तथा ऐसी साझेदारियाँ प्रदान करता रहेगा। इसका जो उद्देश्य है, उद्देश्य जोखिम की पहचान करना है, उसका निवारण करना और आपदा जोखिम प्रबंधन को ठीक करना इसका उद्देश्य रहेगा। फिर यदि आप देखेंगे इसमें कि गठबंधन का जो उद्देश्य है वो दो से तीन वर्षों के भीतर सदस्य देशों के नीतिगत ढांचे, भविष्य और बुनियादी ढांचों के निवेश और जलवायु में जो परिवर्तन हो रहा है उससे संबंधित घटनाओं को प्राकृतिक आपदाओं में होने वाले जो आर्थिक नुकसान है उसको कम करना रहेगा। साथ साथ योजनाओं को तीन गुना अधिक सकारात्मक प्रभाव डालना इसका उद्देश्य रहेगा। इस गठबंधन के माध्यम से किफ़ायती आवास, स्कूल, स्वास्थ्य सुविधाएँ और सार्वजनिक उपयोग की जो वस्तुएँ हैं उसको प्राकृतिक या मानव निर्मित जो खतरे हैं उसको लिए जो आवश्यक मजबूत जो मानक है उन मानकों को अनुरूप जो इत्यादि चीज़ें हैं उसको ठीक करना है। उन्हीं के साथ साथ जो भूकंप, सुनामी, बाढ़ और तूफान से प्रभावित होने वाले जो से भाग है उस भाग को कम करना इसका उद्देश्य रहेगा। फिर हम यदि बात करें कि आगे की क्या राह हो सकती है इन सब के परि कह सकते परिदृश्य में, तो यह देखिए, यह स्पष्ट है कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में जो नवाचार हो रहा है उसी के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय जो सहयोग है उसको महज दिखावा नहीं कहा जा सकता, बल्कि वर्तमान समय की आवश्यकताओं के माध्यम से इन चीज़ों को यहाँ पर लाना होगा। इसके साथ साथ जो संयुक्त राष्ट्र के पास जो बन, जो बुनियादी ढांचा है उसमें मानव संसाधन की जो क्षमता है वो कमी है।
तो उन कमी को यहाँ पर दूर करना होगा, जिससे पृथ्वी और मानव जाति के समक्ष जो मौजूदा चुनौतियाँ हैं उन चुनौतियों से निपटा जा सके। इसीलिए यह कहना दूर नहीं होगा कि जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी है उसमें नवाचार को ध्यान रखना होगा और भारत जैसे एक विकासशील और बड़े देश में जहाँ पर डाइवर्सिटी की कमी नहीं है उनका नेतृत्व करते हुए इन सारी चीज़ों को हमें आंतरिक कूटनीति का उपयोग करते हुए कह सकते हैं कि इंट्रिक डिप्लोमेटिक टूल्स का उपयोग करते हुए इन सभी में जो निजात प्रॉब्लम्स इन प्रॉब्लम्स को निजात पाना होगा। फिर जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी है उसी के माध्यम से जो अंतर्राष्ट्रीय सुझाव आते हैं, उन अंतर्राष्ट्रीय जो जुड़ाव आते हैं, उन जुड़ावों के माध्यम से जो प्रभावी उपकरण हैं उन उपकरणों की डिज़ाइन है उन्हें अच्छे से और विकसित करना होगा। और जो हितधारक है मतलब जो उसके फ़ायदे लेने वाले लोग हैं उनके साथ साथ वैज्ञानिक और तकनीकी समुदाय की जो भागीदारी है उसमें यहाँ पर बढ़ोतरी करनी होगी। और इसके साथ साथ जो प्रौद्योगिकी है मतलब टेक्नोलॉजी है उसके माध्यम से पर्यावरण अनुकूल वस्तुओं की खोज कर उन पर आसान पहुंच प्रदान करना होगा और पर्यावरणीय क्षति को कम किया करना होगा। तभी ये जो हमारा क्लाइमेट है उस क्लाइमेट को यहाँ पर जीवंत रखना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा जो पेड़ पौधों की कटाई है इन सभी को समझना होगा, रोकना होगा और वे चीज़ों का उपयोग कम करना होगा जो इन्वायरमेंट को नुकसान पहुँचा रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं मैंने जो आपको समझाने की कोशिश करी है। तो दोस्तों ये वाला जो वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है, जो तीन टॉपिक के ऊपर डिस्कशन किया मैंने, एनसीआरबी की रिपोर्ट, नेस्ट जो कि new and emerging strategic technology है, और तीसरा क्लाइमेट चेंज और उसके ऊपर साइंस एंड टेक्नोलॉजी के प्रभाव और किस प्रकार से निजात पाया जा सकता है। तो ये जो विषय थे ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था आप लोगों के लिए। ये वीडियो यहाँ पर कंप्लीट होता है और यदि आप लोगों इन लोग इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram channel में सर्च करेंगे WisdomHub Study के नाम से तो आपको मिल जाएगा। वहाँ से जा कर के ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो वीडियो है आप लोगों को प्रतिदिन शाम को सात से साढ़े सात बजे के बीच में एक ऑफलाइन वीडियो अपलोड हो जाया करता है, जिसे आप देख देखेंगे और देख करके अच्छे से इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ आप मेरा जो फेसबुक पर अंकित सिंह Unacademy के नाम से एक पेज सर्च करेंगे, वहाँ पर आप लोगों को बहुत सारी जो current affairs updates होती हैं वो मिल जाती हैं। वहाँ पर ऐसे वीडियो के फॉर्म में, ऐसे कंटेंट फॉर्म के रूप में और एक ग्राफिक्स के फॉर्म में आपको मिल जाया करती है, तो वो जा कर के ज्वाइन कर लीजिए। अंकित सिंह Unacademy के नाम से आप सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पे पेज मिलेगा और वहीं पर आपको एक ग्रुप पेज भी मिलेगा, ग्रुप भी मिलेगा, तो दोनों ज्वाइन कर लीजिए, आपको बहुत ही अच्छे से अच्छी जानकारी मिलेगी। So thank you so much, have a good day, जय हिंद, जय भारत।